नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों बात करने वाले हैं पैन कार्ड के बारे में। अगर आपने पैन कार्ड बनवाया और पैन कार्ड किसी कारणवश आपका खो चुका है, गिर गया है, गुम हो गया है या टूट गया है, मतलब इस प्रकार की स्थिति है कि पैन कार्ड आपके पास नहीं है, तो आप अपना पैन कार्ड दोबारा किस प्रकार से मंगवा सकते हैं। फिलहाल दोस्तों मैं इस video में आपको यूटीआई के माध्यम से जो भी पैन कार्ड बने हुए हैं उसके बारे में ही प्रोसेस में आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों video को शुरू करने से पहले मैं छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या भूले भटके आ गए हैं दोस्तों, हमारे video के डिस्क्रिप्शन में छोटा सा सब्सक्राइब बटन है, आप उसे सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे और भी आने वाले video का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और सीखते हैं कि हम पैन कार्ड के लिए कैसे आवेदन कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं।
उसके पहले आपको सबसे पहले अगर आपके पास यूटीआई से पैन कार्ड था और आपने यूटीआई से पैन कार्ड अपना बनवाया था, तो फ़िलहाल यूटीआई के जो भी पैन कार्ड खो चुके हैं उन्हें दोबारा मंगवाने के लिए आपको सबसे पहले सर्च बॉक्स पे जाना है और यहाँ पर लिखना है यूटीआई पैन प्रिंट। तो आप जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने सबसे पहले मिलेगा reprint pan card U T I T S L. Simple आपको यहाँ पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर इस प्रकार से पेज आ जाता है और इसके लिए आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है और यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन आपको मिल जाता है रीप्रिंट पैन कार्ड, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद पैन कार्ड नंबर आपको यहाँ पर डालना होगा। उसके बाद जो भी जिसका पैन कार्ड है उसका आधार नंबर आप यहाँ पर डाल सकते हैं, अन्यथा इसे छोड़ सकते हैं। और उसके बाद जो डेट ऑफ बर्थ है यानी जन्म तिथि है वो आपको यहाँ पर डालना कंपलसरी है। और उसके बाद इस दिए हुए कैप्चा को आप यहाँ पर डालेंगे और सबमिट पर क्लिक कर देंगे। तो चलिए पैन कार्ड नंबर डालकर और जो डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पर डालकर मैं सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ। पैन कार्ड एंटर करने के बाद जैसे आप सबमिट करेंगे आपके सामने यहाँ पर इस प्रकार से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको मिलेगा please verify your contact detail. आपको अपनी जो भी डिटेल है उसे वेरीफाई करना है, यानी चेक करना है कि हमारी डिटेल सही है या नहीं। उसके बाद आपको यहाँ पर ओके कर देना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे फिलहाल दोस्तों मैंने यहाँ पर ब्लर कर रखा है, आप यहाँ पर अपनी डिटेल को देख लेंगे कि हमारी डिटेल सही है या नहीं। उसके बाद दिए हुए इस कैप्चा को आप इस बॉक्स में डालेंगे और यहाँ पर आपको ध्यान देना है, अगर आप एक ओटीपी, जो ओटीपी आता है उससे ओटीपी डालकर हमें वेरीफाई करना होता है। तो यहाँ पर हम मिलेगा बोथ, यानी दोनों ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर दोनों पे अगर आप एसएमएस लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। अगर आप केवल मोबाइल पर लेना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे और केवल ईमेल पर लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो मैं यहाँ पर केवल अपने एसएमएस के माध्यम से ओटीपी लेना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और इस कैप्चा को यहाँ पर डालकर और टर्म एंड कंडीशन पर डालकर गेट ओटीपी पर क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही आप गेट ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नया पेज इस प्रकार से होगा। आपको यहाँ पर ओके कर देना है तो आपकी यहाँ पर जो डिटेल है वो आ जाती है। उसके बाद जो भी आप यहाँ पर देखेंगे कि जो पैन कार्ड है, एक पैन कार्ड पर एक वन टाइम पासवर्ड गया होगा, यानी पैन कार्ड पर जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, यहाँ पर जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा कि आपके पैन कार्ड पर कौन सा मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है। और इसी मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा और उसे आप यहाँ पर सबमिट करेंगे, आप डालेंगे और डालने के बाद आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ चार्ज पे करना होता है। तो चलिए मैं यहाँ पर ओटीपी डालकर सबमिट बटन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपको यहाँ पर पचास रुपये का अमाउंट पे करना होगा। उसके बाद दोस्तों इस प्रकार से पेज होगा, आपको यहाँ पर टिक कर देना है और टिक करने के बाद यहाँ पर अगर आप चाहें मोबाइल नंबर डाल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको कंटिन्यू पेमेंट पर क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू पेमेंट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर इस प्रकार से पेज आ जाता है। यहाँ पर आपको बहुत जो है पेमेंट पे करने के ज़रिया मिल जाएंगे, जो कि आप नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड या क्यूआर कोड किसी से भी आप अपना पेमेंट कर सकते हैं। तो फ़िलहाल दोस्तों मैं यहाँ पर क्यूआर कोड के माध्यम से पेमेंट करने वाला हूँ। तो मैं आकर यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद भीम यूपीआई पर यहाँ टिक करना है। उसके बाद मेक पेमेंट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से बार कोड निकल कर आ जाता है। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आप अपने फ़ोन पे, गूगल पे या पेटीएम किसी के माध्यम से इस बार कोड को स्कैन करेंगे और स्कैन करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपना जो भी अमाउंट है, पचास रुपये का जो अमाउंट लगने वाला है उसे आप पे करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर इसे स्कैन करके अमाउंट को पे कर देता हूँ। जैसे ही आप स्कैन करेंगे और स्कैन करने के बाद दोस्तों आपका जो पेमेंट है वो यहाँ पर सक्सेसफुल हो जाता है और आपको यहाँ पर एक रिसीविंग डाउनलोड करने को कहा जाता है। तो यहाँ पर आप आएंगे, आने के बाद आपको क्लिक करना है और आप देखेंगे कि यहाँ पर जैसे आपका पेमेंट सक्सेसफुल होता है तो आपको यहाँ पर एक रिसीविंग मिल जाती है और आपका जो अमाउंट है वो देखने को मिल जाता है कि कितना आपका अमाउंट कटा हुआ है और उसका पैन कार्ड नंबर है, जो कुछ ही पैन कार्ड नंबर दिखाते हैं और जो भी आपने पेमेंट किया है उसका जो एप्लीकेशन नंबर है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों इस रिसीप्ट को आप सेव करके रख सकते हैं और इस प्रकार से अपना यूटीआई पैन कार्ड दोबारा रीप्रिंट करवा सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये छोटा सा टॉपिक अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे और भी आने वाले वीडियो आप तक सबसे।